हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू और चैनल मेरा नाम है प्रेम सिंग और आप देख रहे हैं अर्णिंग प्लैनर तो फ्रेंट्स फाइनली हमारी यहां पर यूट्यूब की रिक्वार्मेंट 1000 सब्सक्राइबर और 4000 गंटे का जो वॉच्टाइम था वो कंप्लीट हो चुका है औ वही तरीक हम यहां पर यूज में लेंगे और यहां पर हम आपको हमारे चैनल को चार्ट दिनों के अंदर मोनेटाइज करके दिखाएंगे तो फ्रेंट्स ज्यादा टाइम वेच्ट ना करते हुए मैं आपको हमारे लैप्टॉप की स्क्रीन के उपर ले करके चलता हूँ सामने एप्लाइ और साथ ही में यहां पर मेरा जो चैनल है उसको मौनेटाइज करके दिखाएंगे जाता है दूसरे step के अंदर आपको अपने AdSense के account को अपने YouTube के account से link करना रहता है और तीसरे step के अंदर आपको जो YouTube channel है वो YouTube के पास में review के लिए जाता है तो यहाँ पर हम सबसे पहले step 1 को complete कर लेते हैं step 1 के यहाँ पर ही आपको start के option मिलता है simply start के उपर click कर देना है उसके बाद में pop-up के अंदर YouTube partner program की terms and conditions आजाएंगी तो आप इनको अच्छे से read कर ली जाएगा terms and conditions को अच्छे से read करने के बाद में आपको simply नीचे आजाना है नीचे आपर आपको एक option मिलेगा I accept the YouTube partner program terms आपको simply इसके उपर click कर देना है अब बारे आती है friends step 2 की आपको simply step 2 को complete करने के लिए नीचे एक तरफ एक start का button मिल जाएगा simply start वाले button के उपर आपको click कर देना है इसके उपर click कर देने के बाद में pop-up के अंदर यहाँपर आपके सामरे एक drop-down menu open हो जाएगा तो simply आपको इसके उपर click कर देना है इसके उपर click कर देने के बाद में totally आपको तीन options देखने को मिलेंगे पहला मिलेगा yes I have an exiting account दूसरा मिलेगा no I don't have an exiting account और तीसरा मिलेगा I don't know तो देखिए friends जैदी आपका already एक adsense account है चाय से वो किसी simply no I don't have an exiting account के उपर click कर देना है और यदि आपको पता नहीं कि आपका adsense account है या नहीं तो आप simply I don't know के उपर click कर सकते है तो friends यहाँ पर मेरा जो adsense account है वो already created है मेरी इसी Gmail के अंदर मैंने अपनी adsense account उसको create किया हुआ है तो उसको add करने के लिए मैं को simply yes I have an exiting account के उपर click करना होगा friends एक बात और मैं आपको बता दूँ कि अगर आप इसके अंदर apply कर रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखना कि आपका जिर्फ एक ही adsense account होना चाहिए अगर एक से ज़्यादा adsense account आपने पहले से ही create किये हुए है तो simply आप जाकर के पहले उन सभी को close कर दीजिए सिर्फ एक ही adsense account आपको रखना है एक ही adsense account रखना है और उसी को आपको इसके अंदर add करना है अगर आपको नहीं पता कि adsense account को किस तरीके से close किया जाता है तो उसके ओपर हमने already एक video create की हुई है जिसका link आपको इस video के description में मिल जाएगा simply वहाँ जाकर कि उस video को देखिए और अपने adsense account को close कीजिए बस एक ही adsense account रखिए ठीक है तो यहाँ पर मैं अपना yes I have an exiting account के उपर click कर देता हूँ click कर देने के बाद में यहाँ पर आपको एक option मिल जाएगा continue का इसके उपर आपको click कर देना है इसके उपर click कर देने के बाद में आपके जिस भी gmail id पर आपका adsense account available है उस gmail id को आपको simply select कर लेना है मेरा यहाँ पर earning planner के नाम से इसी gmail id के अंदर available है तो मैं इस वाली gmail id को click कर देता हूँ इसके उपर click कर देने के बाद में आप यहाँ पर adsense की website के उपर redirect हो जाएगे यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके adsense की पूरी detail यहाँ पर आपको मिल जाएगी जो भी adsense profile है आपकी उसकी पूरी detail यहाँ पर आपको मिल जाएगी simply यहाँ पर आपको नीचे नीचे आ जाना है और नीचे की दरफ आपको एक option मिल जाएगा क्लिक करना है उसके पर पर मोबाई नंबर की अपर एग को यहांपर एंटर कर देना है तो यहांपर मैं आपने एंigit корड था ओki संपिट वाले एक बटन विटन मिलेगा ही इसके बाद में आपकी구 e add के पास जाएगी रिव्यू के लिए 24 से 48 गंटे का टाइम लगता है रिव्यू के अंदर अगर आपका 24 से 48 गंटे से ज्यादा का टाइम लग रहा है तो simply आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं मैं आपको उसका solution कमेंट बॉक्स के अंदर बता दूँगा यहाँ पर ह तरीक है 30 दिसंबर 2022 और टाइम हो रहा है पांच बचके पांच पीम का फ्रेंट जब तक हम यहाँ पर वेट करते हैं आप प्लीजिस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन में लेगा उसके उपर प्रेस कर दीजी वीडियो को लाइक कर दीजी फिर हम आपको आगे की प्रोसेस बताते हैं कि इस तरीके से यहाँ पर हमने उसको कंप्लीट करी तो फ्रेंस हमारा है यहाँ पर स्टेप टू भी कंप्लीट हो चुका है स्टेप टू के आगया आप देख सकते हैं डन लिखा हो आ गया है यहाँ पर हमार को फिक्स 48 गंटे के टाइम लगा है की हमारे step 2 के अंदर error आ गई थी अगर आपको भी step 2 के अंदर error आती है तो मैंने उसके अपर already एक video create की हुई है उस video का link मैं आपको इस video के description में दे दूँगा simply वहाँ जाकर कि आप उस video को देख सकते हैं मैंने वहाँ पर live अपने जो error है उसको fix कर की बताया है अगर हमारा यहाँ पर error नहीं आता तो 24 गंटे के अंदर अंदर ही हमारा channel का step 2 complete हो जाता तो फ्रेट्स अब बार यह step 3 की जो की automatically in process के अंदर चले गया है जैसी आपका step 2 complete होता है automatically step 3 जो है in process में चला जाता है अभी आपका YouTube channel है वो YouTube के पास में review के अंदर किया हुआ है और review के अंदर totally maximum एक महिने का time लगता है और minimum 24 गंटे का time लगता है जैसा कि मैंने आपको वीडियो की starting के अंदर ही बता दिया था कि मैं आपको 4 दिन के अंदर अंदर ही YouTube को monetize करके दिखा दूँगा तो यहाँ पर आभी आप देख सकते हैं 30 तारिक को मैंने आपको बताया था 31 तारिक complete हो चुकी है और आज देख लीजे एक तारिक है आप यहाँ पर आप देख लीजे का कल तक मेरा channel है यह monetize हो जाएगा और कल हमारे चार दिन complete भी हो जाएगे तो देखते हैं कल तक मेरा channel monetize होता है या नहीं तो फ्रेंटस आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा YouTube channel है वो monetize हो चुका है successfully 24 गंटे का time यहाँ पर लगा था 24 गंटे के अंदर अंदर हमारा YouTube channel है और monetize हो चुका है आप यहाँ पर नीचे टाइमिंग देख सकते हैं आज तारीक है 2 जनवरी 2023 और टाइम हो रहा है 6 बच करके 40 पीम का तो आप यहाँ पर calculate कर सकते हैं मुझे यहाँ पर कितना time लगा होगा अपने channel को monetize करवाने के लिए लगपग 25-26 गंटे के आज-पास मुझे time लगा था और पूरा channel यहाँ पर देख सकते हैं मेरे यहाँ पर monetize हो चुका है और साथ ही मैंने यहाँ पर जो भी वीडियो मेरी डाली थी उन सभी के उपर एड़ोटाइजमेंट्स रन करने के लिए एक option भी आ चुका है टर्न ओन एड्स का सिप्लिए इसके उपर क्लिक करके मैं अपनी सभी वीडियो के उपर एड़ोटाइजमेंट्स को रन करवा सकता हूं तो फ्रेंस आयोप आपको अच्छे सब पूच क्लियर हो गया कि आप किस तरीके से अपनी यूट्यूब चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए सेंड कर सकते हैं जब आपके 4000 गंटे और 1000 सब्सक्राइबर का क्राइटेरिया जो हो जाता है तो फ्रेंस आपको ये वीडियो कैसे लेगी ये ये वीडियो आपको अच्छे लेगी तो इसे लाइक कीजिए और यदि आप हमारे चैनल प्रनाए है तो इसे सब्सक्राइब लिए वीडियो को देखनें के लिए धन्यमाद आपको दिन शूवर